हेलो स्टूडेंट्स, तो Microorganisms की जो फोर मेजर ग्रुप्स थे उसमें हमने बैक्टीरिया एंड आल्गी को अच्छी तरह से डिस्कस किया है। आज हम डिस्कस करेंगे protozoa and fungi. Protozoa are a group of single celled microorganisms. तो इनके पास एक ही सेल होता है, ठीक है, इनके पास एक ही सेल होता है, इसलिए इन्हें सिंगल सेल्ड Microorganisms कहा जाता है। Which are classified as animals. Protozoa are animal like just as algae are plant like. तो यहाँ क्या बताया गया, ये बताया गया कि जो प्रोटोजोआ होते हैं इन्हें एनिमल्स की कैटेगरी में क्लासीफाई किया जाता है और प्रोटोजोआ होते हैं वो एनिमल लाइक होते हैं और आल्गी प्लांट लाइक होते हैं। तो हमने प्रीवियस सेशन में क्या पढ़ा था, आल्गी प्लांट लाइक होते हैं पर वो प्रॉपरली प्लांट नहीं होते क्योंकि उनके पास रूट्स, स्टेम्स ये सब प्रॉपरली नहीं होता, पर वो प्लांट लाइक होते हैं। उसी तरह प्रोटोजोआ जो होते हैं वो एनिमल लाइक होते हैं। तो प्रोटोजोआ एनिमल लाइक क्यों है और इन्हें एनिमल्स में क्लासीफाई क्यों किया गया है? क्योंकि ये जो प्रोटोजोआ होते हैं इन्हें हमारी जो एनिमल किंगडम है उसकी एंसेस्टर माना जाता है। शुरुआत तो प्रोटोजोआ से ही हुआ था। प्रोटोजोआ धीरे-धीरे इवॉल्व होके छोटे-छोटे इंसेक्ट्स में बदले, फिर जो छोटे-छोटे इंसेक्ट्स थे वो छोटे-छोटे एनिमल्स हुए, फिर छोटे-छोटे एनिमल्स जो वो बड़े एनिमल्स हुए। तो डायरेक्टली तो हम नहीं कह सकते ना कि एनिमल किंगडम की शुरुआत डायरेक्ट एलिफेंट से या फिर जिराफ से हुआ था, नहीं। तो एनिमल किंगडम की शुरुआत प्रोटोजोआ से ही हुआ था, तो प्रोटोजोआ को एनिमल किंगडम की एंसेस्टर कहा जाता है, ठीक है। तो इसीलिए जो प्रोटोजोआ है उसे एनिमल्स की कैटेगरी में क्लासीफाई किया गया है। उसी तरह आल्गी भी प्लांट लाइक होते हैं और आल्गी को भी जो प्लांट किंगडम होते हैं ना उनके एंसेस्टर माना जाता है। मतलब प्लांट किंगडम की शुरुआत आल्गी से ही हुई थी और आल्गी धीरे-धीरे इवॉल्व होके छोटे-छोटे प्लांट उसके बाद बड़े-बड़े प्लांट्स में बदले, ठीक है। Protozoa are found in ponds, lakes, dirty water, drains, rivers, sea water and damp soil. जो सॉइल में जब गीली मिट्टी जो कहते हैं डैम्प सॉइल, तो प्रोटोजोआ आप कहाँ कहाँ फाउंड कर सकते हैं? पॉन्ड्स में, लेक्स में, डर्टी वाटर, ड्रेन्स में, रिवर्स में, sea water and damp soil में। तो अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं प्रोटोजोआ के। Some common examples of protozoa are amoeba. तो ये जो फिगर है वो एमोइबा की फिगर है और ये है पैरामेशियम, एंटामोइबा एंड प्लाज्मोडियम। ये सारे हैं प्रोटोजोआ के एग्जाम्पल्स। तो कौन से कौन से प्रोटोजोआ के एग्जाम्पल्स हैं? Amoeba, paramecium, entamoeba and plasmodium.
प्रोटोजोआ जो होते हैं वो भी बहुत सारे डिजीज कोज करते हैं ह्यूमन बीइंग में, एनिमल्स में। Disease like dysentery and malaria are caused by protozoans. तो डिसेंट्री और जो मलेरिया है वो प्रोटोजोआ ही क्रिएट करते हैं हमारे बॉडी में। तो जो भी डिजीज, जो डिसेंट्री है उसे कौन क्रिएट करता है? एंटामोइबा। जो एंटामोइबा प्रोटोजोआ है वो हमारी बॉडी में डिसेंट्री डिजीज को कोज करता है। तो एंटामोइबा हमारे बॉडी के अंदर डिसेंट्री डिजीज को कॉज करता है। उसी तरह जो मलेरिया होते हैं तो वो कौन सी प्रोटोजोआ हमारे बॉडी में क्रिएट करता है? प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ की वजह से हमें मलेरिया होता है। तो अब आपके दिमाग में ये सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि अब तक तो हमने यही पढ़ा था कि जो मलेरिया होते हैं वो मस्कीटोज यानी जो मच्छर होते हैं वही कॉज करते हैं, इसलिए हम जब भी मच्छर को देखते हैं या तो मार देते हैं या फिर उन्हें भगा देते हैं। पर सच ये है कि जो मस्कीटोज होते हैं वो यही प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ को कैरी करते हैं, और जब मस्कीटोज ह्यूमन बॉडी या ह्यूमन बॉडी को जब बाइट करते हैं तो ये जो प्लाज्मोडियम है ये एक पैरासाइट है, मतलब जो लिविंग बींग्स के ऊपर ही अपना खाना खाते हैं, अपना न्यूट्रिशन कंज्यूम करते हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स से, ठीक है। तो जब मस्कीटोज बाइट करते हैं तो ये जो प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ है ये हमारे बॉडी के अंदर जाके सो सारे हमारे बॉडी के जो न्यूट्रिशन है उसी में फीड करता है, उसी को अपना खाना बनाता है और मलेरिया जैसे डिजीज कोज करता है हमारे बॉडी के अंदर। अब समझ में आ गया कि आखिर मलेरिया क्यों हो रहा है। बस सिर्फ मस्कीटोज के वजह से नहीं हो रहा है, मस्कीटोज तो बस कैरी कर रहे हैं ये जो प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ है। तो ये प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ ही वो वजह है जिसकी वजह से हमें मलेरिया हो रही है। अब हम पढ़ेंगे फंगाई के बारे में। Fungi are a large group of organisms which do not have chlorophyll and do not photosynthesize. तो इनके पास क्लोरोफिल नहीं है, इसलिए ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते। तो फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में क्लोरोफिल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्लोरोफिल सनलाइट को एब्जॉर्ब करके उसे एनर्जी में कन्वर्ट करता है और फोटोसिंथेसिस के टाइम पे जो प्लांट होते हैं उसे यूज करके फोटोसिंथेसिस करते हैं और अपना खाना खुद बनाते हैं। पर फंगाई जो है उनके पास क्लोरोफिल नहीं है, इसलिए ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते, तो अपना खाना ये खुद नहीं बना सकते। तो यहाँ हमने पहले क्या देखा, fungi are large group of organisms. तो इनके जो ग्रुप है ना ये काफ़ी बड़ा है। कुछ फंगाई होते हैं छोटे-छोटे, तो कुछ फंगाई बड़े-बड़े भी होते हैं। तो इसलिए फंगाई को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। कुछ फंगाई जो होते हैं वो Microorganisms होते हैं और कुछ Fungi Microorganisms होते हैं जो बहुत बड़े होते हैं ना, उन्हें कहा कहा जाता है माइक्रो Microorganisms। तो इसलिए Fungi की जो ग्रुप है वो काफ़ी बड़ा है। तो इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। Some examples of fungi are yeast. Yeast तो आपको पता है, जो ब्रेड, केक्स, पेस्ट्रीज बनाने के लिए हम जो यूज करते हैं, तो ब्रेड को जो स्पॉन्जी बनाता है वो ईस्ट होता है। Moulds such as bread mould, ये है आपकी ब्रेड मोल्ड। पेनिसिलियम, ये है पेनिसिलियम। एस्परजिलस, ये सारे मोल्ड्स के अंदर जाते हैं। मोल्ड्स के अंदर क्या क्या आ रहे हैं? Bread mould, Penicillium and Aspergillus. ये है आपका एस्परजिलस एंड मशरूम। मशरूम्स तो हम खाने में कंज्यूम करते हैं, ये आपको पता ही होगा। तो ये जो ब्रेड मोल्ड होते हैं, जब आप ब्रेड लाते हैं खाने के लिए, अगर कुछ दिन, कुछ ज़्यादा दिन उसे स्टोर कर लिए, उसे कंज्यूम नहीं किए, तो उसकी जब एक्सपायरी डेट क्रॉस हो जाता है ना, तो उस पर इसी तरह ब्लैक कलर की राउंडेड स्ट्रक्चर्स जो होते हैं वो खुद ब खुद ग्रो हो जाते हैं। तो इन्हें हम क्या कहते हैं? नॉर्मली फंगस कहते हैं, Fungi कहते हैं। तो ये है ब्रेड मोल्ड। तो जब रेनी सीजन में आपने देखा होगा, रेनी सीजन में क्या होता है ना, सराउंडिंग में काफ़ी मॉइस्चर होती है ना, तो ये फंगस को ग्रो होने के लिए अगर मॉइस्चर ह्यूमिडिटी आ गई तो फंगस अच्छी तरह से ग्रो हो पाते हैं। तो रेनी सीजन में इसलिए ब्रेड बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है, उसकी एक्सपायरी डेट से पहले भी कभी-कभी ख़राब हो जाती है, ठीक है। Some fungi look like plants. तो कुछ Fungi ऐसे होते हैं वो प्लांट्स की तरह दिखते हैं पर अप्रोप्रिएट प्लांट नहीं होते, but they can not make their own food like the plants do. तो प्लांट्स के पास क्या है? क्लोरोफिल है, इसलिए वो फोटोसिंथेसिस के जरिए अपना खाना खुद बना पाते हैं। पर ये प्लांट लाइक तो होते हैं पर इनके पास क्लोरोफिल नहीं है, तो इसलिए ये अपना खाना खुद नहीं बना सकते, ये डिपेंडेंट हैं दूसरों पर अपने खाने के लिए। Fungi needs moist and warm conditions to grow. तो अभी अभी मैंने क्या कहा, अगर सराउंडिंग में ज़्यादा मॉइस्ट होगी तो Fungi ग्रो करेंगे। आपने देखा होगा रेनी सीजन में जो डैम्प सॉइल होते हैं ना, उसमें छोटे-छोटे मशरूम खुद ब खुद ग्रो हो जाते हैं। वो खाने लायक तो नहीं होते, कुछ मशरूम पॉइजनस भी होते हैं, तो इसे देख के खाना चाहिए, पर ग्रो होते हैं, आपने देखा होगा, क्योंकि सराउंडिंग में मॉइस्ट होती है, जो मिट्टी होती है वो डैम्प होती है, तो वहाँ फंगस को अच्छी तरह से ग्रो होने के लिए हेल्प मिल जाता है। मॉइस्ट एंड वार्म कंडीशन में फंगस अच्छी तरह से ग्रो कर पाते हैं। Most of the fungi Fungi are saprophytes. तो ज़्यादा से ज़्यादा फंगाई जो होते हैं वो सेप्रोफाइट्स होते हैं। तो सेप्रोफाइट्स किसे कहा जाता है? Which feed on dead things like remains of dead plants and animals. तो सेप्रे सेप्रोफाइट्स उसे कहा जाता है जो dead animal and dead plants से अपना फूड कंज्यूम करता है। तो डेड एनिमल्स और डेड प्लांट्स के ऊपर फंगस ग्रो कर जाते हैं, इसलिए उन्हें सेप्रोफाइट्स कहा जाता है। Some of the fungi are parasites. तो कुछ फंगाई पैरासाइट्स भी हैं, वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर, लिविंग ऑर्गेनिज्म से भी अपना न्यूट्रिशन कंज्यूम करते हैं, इसलिए उन्हें पैरासाइट्स कहा जाता है। तो सेप्रोफाइट्स एंड पैरासाइट्स में कंफ्यूज होने की कोई बात नहीं है। सेप्रोफाइट्स का मतलब ये होता है जो dead animals, dead plants, dead things से अपना न्यूट्रिशन कंज्यूम करते हैं, और पैरासाइट्स का मतलब ये होता है जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से अपना न्यूट्रिशन कंज्यूम करते हैं। ठीक है, लिविंग लिविंग जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उन्हें डिजीज कॉज करते हैं, तो इन्हें पैरासाइट्स कहा जाता है। They feed on living things and cause disease, तो इसलिए इन्हें पैरासाइट्स कहा जाता है। The fungi like yeast and moulds are very small in size and can be seen clearly only with a microscope. तो ईस्ट एंड मोल्ड्स काफ़ी छोटे होते हैं, इन्हें माइक्रोस्कोप के ज़रिए ही आप देख सकते हैं। ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कैटेगरी में कैटेगराइज होते हैं। Thus yeast and moulds are the fungi which can be consider to be microorganisms. ये काफ़ी छोटे होते हैं तो इसलिए इन्हें माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में क्लासीफाई किया जा रहा है। The fungi such as mushrooms are bigger in size. तो मशरूम्स जो होते हैं वो बड़े होते हैं, इसलिए ये मैक्रो ऑर्गेनिजम्स में क्लासीफाई होते हैं। Some of the human diseases caused by fungi are ringworm and athlete's foot. तो ये जो फंगाई है वो भी कुछ डिजीज कॉज करते हैं, जैसे कि रिंगवर्म एंड एथलेट्स फुट। ये फिगर में देखिए, ये बॉडी के ऊपर ये जो राउंड की राउंड स्ट्रक्चर हुआ है, ये रिंग वर्म है। तो ये फंग, फंगस के वजह से ही हमारे बॉडी में ये डिजीज क्रिएट होता है। आज के मॉड्यूल में तो फिर हमने क्या क्या पढ़ा? हमने जो हमारी फोर मेजर ग्रुप्स में ग्रुप्स थे उसके जो लास्ट दो पार्ट थे फंगाई एंड प्रोटोजोआ, हमने उससे अच्छी तरह से कवर किया। तो इसी तरह फोर मेजर ग्रुप्स हमारे कंप्लीट हो गए। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट मॉड्यूल में। Thank you.